अचारे चानक के अपनी रन नीतियों को लेकर जानी जाते हैं। लेकिन यह जीवन की सच्चाई से अवगत कराती है। पत्नी को अपने रिस्ते कुल और मजबूत बनाने के लिए कुछ बातों का ध्यान देना चाहिए। तो आईए जानते हैं वो कौन सी बाते हैं। सबसे पहले एक दूसरे पर भरोसा करना। विश्वास हर रिस्ते की नीव होता है। यदि आपको अपने पत्नी या पत्नी पे भरोसा नहीं है, इसका अर्थ है कि आपके रिस्ते की रोड मजबूत नहीं है। यदि पत्नी के बीज शक की दिवार आ जाती है, तो इसका अर्थ है कि आपका रिस्ता तूटनी की कगार पर है। इसलिए अपने रिस्ते में कभी भी शक ना आने दे, एहंकार से दूर रहें। पत्नी के रिस्ते में एहंकार का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। चानके के निते शास्त्र के अनुसार धर्म में भी पती और पत्नी दोनों को समान दर्जा प्राप्त है। इसलिए दोनों को एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए। जूट ना बोले। यदि पती और पत्नी को छिपाने के लिए जूर बोलते हैं तो समझ लिजी उनके रिष्टे में बचाने जैसा कुछ नहीं है यदि कभी भी आपको ऐसा लगता है कि सच बोलने की हिम्मत नहीं आप कर पा रहे हैं तो एक दूसरे से बात करके समस्या को जरूर सुलजा ले आपके नीजी राज जानकर आपकी छवी ही खराब नहीं करेगा यदि ऐसा हुआ तो आपके रिष्टे पर बुरा प्रभाब परेगा एक दूसरे को अपमानित ना करे विवास सिर्फ भरोसी या प्रेम भी नहीं टिकता बलकि एक दूसरे के सम्मान पर भी टिकता है यदि पती-पत्नी में एक दूसरे के प्रती कोई सम्मान की भावना नहीं है तो दूसरा स्वैम को अपमानित महसूस करेगा ऐसे में रिष्टों में धराराना संभव है इसलिए पती-पत्नी को अपने रिष्टों को सम्मान देना चाहिए चानल के निती कहती है यदि आप सम्मान देंगे तभी आपको सम्मान मिलेगा और यही आपके रिस्ते की डूर को काफी मजबूत करतेगा आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं साथी ऐसी ही तमाम जानकारीों के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें फीस्बूक पीज को लाइक करें धन्यवाद